हेलो, इस वीडियो में हम देखेंगे कॉसी इंटरीगल थेयोरम, कॉंपलेक्स एनलेसिस, MSC मैथमेटिक्स फर्स्ट सेमेस्टर की यूनिट फर्स्ट का एक टॉपेक है कॉसी इंटरीगल थेयोरम, सबसे पहले हम देखते हैं, स्टेट्मेंट स्टेट्मेंट है, if f of z is our regular function, f of z क्या है, एक regular function है, and if f dash z is continuous at each point within and on a closed contour c, then आपको proof करना है, इंटरीग्रेशन c, f of z, dz equal to 0, तो f of z क्या है यहाँ पर, regular function है, और f dash z क्या है, continuous है, each point पर, तो जब कोई function continuous होता है, तो वो differentiable होता है, और अगर differentiable होता है, तो analytic function होता है, और यदि analytic होता है, तो वो CR equation को hold करता है, चलिए फिर proof देखते हैं, यहाँ पर सबसे पहले, यहाँ पर जो हमारा equation था, हमें यह लेके चलना है, और equal में हमारा 0 हम proof करेंगे, f of z, dz लिया, जहाँ पर जो complex number आपने पढ़ी होंगी, z equal to x plus iv, तो z की value यह होती है, अब z की जहाँ पर हम dz कर देंगे, तो dx plus i dy हो जाएगा, और f of z होता है, u plus iv, ओके, फिर इन values को इसमें put करना है, तो यहाँ पर integration c हो गया, और z की value, f of z की value, u plus iv, और dz की value, यहाँ यह दी z की value रख दी हमने, dx plus i dy, इसके बाद यहाँ पर u का इसमें multiplication किया, u dx हो गया, iv का, इसमें तो i b dx हो गया, फिर इसमें इन दौनों का करेंगे, तो u का इसमें, तो i u dy हो गया, फिर i का जब i, तो i square और a हो जाएगा, v dy, अब चुकि हम जानते हैं, i square minus 1 होता है, यहनि जो i की value होती है, जो i की value होती है, वो क्या होती है, रूड बन, तो इस हिसाब से इसको यदि हम square करेंगे, तो minus 1 आएगा, फिर simply कुछ नहीं करना है, उसी को, calculation को u dx, i v dx, i u dy, यहाँ, i square minus 1 हो गया, यहाँ, v dy लिका हुआ है, फिर next है, अब यहाँ पर जो इसके real value से उसको एक साथ लिख दिया, और जो imaginary value से उनको एक साथ लिख दिया, u dx minus v dy plus i, v dx plus u dy, अब देखते हैं next, वही function है यहाँ पर, अलग-अलग integration दोनों, जो, यहाँ पर प्लस है, तो यहाँ पर भी integration ले लिया, यहाँ पर भी अलग-सी ले लिया, अब इसमें आपको किबल green theorem, यदि आपने पहले पढ़ी हो तो ठीक है, नहीं तो आपको यह याद रखना है, यह green theorem होती है, integration p dx plus q dy equal to double integration, del q upon del x minus del p upon del y dx into dy, तो इसको रट लेना आप ही फिलाल के लिए तो, इस theorem के लिए, तो यह green theorem होती है, y equation first, अब हमने यह equation first लिखा, और देखो, यहाँ पर dx है, यह dx है, तो जो यह u है, वो p के बराबर हो जाएगा, और यह जो q है, यहाँ पर minus b के equal है, फिर dy है, देखो, यहाँ p dy है, इस से हमें इसको compare करना है, तो dx p की value u, और q की value minus b, ऐसे ही यहाँ पर हो जाएगा, तो क्या करना है, इस वाला function, देखो, यहाँ पर यह function दिख रहा है, इस वाले function को हमें इस रूप में convert करना है, ऐसे ही यहाँ पर यह function है, तो इसको हमें इस रूप में convert करना है, चलो, y question में, जो हमने देखा कि p की value u है, यहां पर जो symbol है इसको भी 7 में लेना है प्लस माइनस भी 7 में लेना है तो Q की वैल्यू माइनस भी हो गई ऐसे ही इस वाले में P की वैल्यू भी और U की वैल्यू Q की वैल्यू प्लस U अब इस वाले को इसमें convert करना है तो यहां पर Q अपॉन डेल X है यहाँ Q की value minus B है तो यहाँ पर क्या हो जाएगा minus B minus del B upon del X हो जाएगा फिर minus लगा तो यहाँ पर हमने minus कर दिया यहाँ पर del P बटे del Y है और जोकि P की value U है तो यहाँ पर P की value U हो जाएगी तो minus del U बटे del Y और यह dx dy उपन जियों करते हूं फिर plus I हो जाएगा यहाँ पर double integration हो जाएगा यहाँ पर लगा हुआ है फिर P की value B है तो यहाँ पर P था यहाँ पर Q Q की value U है तो यहाँ पर क्या हो जाएगा del U बटे del X अब यहाँ पर U तो Q की value plus U तो यहाँ पर Q है ठीक है तो U plus U रख दिया हमने अब यहां P है तो P की वैल्यू भी है तो इस P का निफुजमस होना इससे टर्रेट कंपेर कर रहे हैं तो इस P की वैल्यू भी है तो यहां पे अपन भी पुट कर देंगे तो डेल भी अपॉण डेल Y D X D Y देखो एक बार फिर से दिखते हैं यहां PDX इसको हमें इस रूप में convert करना है एक ग्रींज तियोरा में तो यहां पर जो P है हमारा यहां पर U है यहां Q है तो यहां माइनस V है तो यहां पर जो Q है तो Q की जंगा पर माइनस V होगा और इस वाले P की जंगा पर यह U होगा, इसी तरीकी से इसमें apply हो जाएगा, तो यह अब यहां आ गया, अब आपको simply एक CR equation, जो कौसी दिमान equations होती है, इनको भी दिमाग में रखना है, पढ़ी होगी आपने, ए डेल U बटे डेल X एक्वल होता है, डेल B बटे डेल Y और डेल U अपन डेल Y एक्वल हो तो यहां पर इस यार equations होती है, लब дел U upon डेल X, डेल B बटे डेल Y और डेल U upon डेल Y माइनस डेल B बटे डेल X, इनको जात करो, अब जो equation is 2 है, इसमें इनकी वैल्यू को पुट करना है, तो डेल U बटे डेल X की वैल्यू कहां पर है, ए डेल B बटे डेल Y है, तो यहां पर है डेल यू बटे डेल एक्स तो इसकी value हो जाएगी डेल भी बटे डेल वाए यहां पर रख दिया डेल यू बटे डेल वाए यहां पर है डेल यू बटे डेल वाए तो इसकी value minus डेल भी बटे डेल एक्स रख देंगे यहां पर तो यह minus का minus का यहां पे plus हो जाएगा और इस तरीक से value रख दी अब minus del v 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 तो प्रूफ करना था वो प्रूफ हो गया से इंट्रीकेशन सी एप आप जयर्ट टी जेड एकल टू जिए तो यह होगा जमारी कोसी इंट्रीगल टेरोम